गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं दीपा रावत आज आपके लिए लेके आई हूँ कक्षा दस की गणित चैप्टर चार द्विघात समीकरण। बच्चों, आज हम द्विघात समीकरण के मूलों का अस्तित्व ज्ञात करना सीखेंगे कि मूलों का अस्तित्व है या नहीं है, और फिर हम आगे सीखेंगे कि पूर्ण वर्ग विधि से समीकरणों को पूर्ण वर्ग विधि से कैसे हल किया जाता है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बच्चों, इसमें है आज अगर हमें द्विघात समीकरण के मूलों का अस्तित्व ज्ञात करना है तो कोई भी समीकरण जो हमें दी गई है सबसे पहले हम उसको लिखते हैं, और हमें पता है कि जब हम इसकी तुलना द्विघात समीकरण की तुलना जो दी है द्विघात समीकरण के मानक रूप से करते हैं। मानक रूप स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है द्विघात समीकरण की? X square plus b x plus c equals to zero होती है जब हम उससे तुलना करते हैं। ठीक है, सपोज आपके पास ये वाली समीकरण थी two x square minus seven x plus three equals to zero. आप इससे तुलना करेंगे x square plus b x plus c equals to zero. आप देखेंगे ए की जगह में क्या है, टू है, बी की जगह में माइनस सेवन है और सी की जगह में क्या है, थ्री है। अब हम इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं जिसको हम कहते हैं इसका विविध कर। इसके लिए फॉर्मूला आपको याद रखना है। फॉर्मूला होता है आपके पास d equals to b square minus four a c. आप सारी वैल्यूज इस फॉर्मूले में रखिए। बी की जगह में माइनस सेवन का स्क्वायर आ जाएगा, बी स्क्वायर माइनस फोर की जगह में फोर है, ए की जगह में टू है और सी की जगह में थ्री है। आप इसको हल करेंगे, ये हो जाएगा forty nine minus twenty four, ये आ जाएगा माइनस करके ट्वेंटी फाइव। ये धनात्मक आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। आप इसमें तीन केसेस बनेंगे बच्चों हमारे पास। जो इसमें फर्स्ट केस बनता है, अगर डी क्या है ज़ीरो से बड़ा है, अगर डी क्या है ज़ीरो से बड़ा है तो क्या होता है, मूलों का अस्तित्व है और इसके दो भिन्न मूल, भिन्न भिन्न मूल निकल के आएंगे, यानी कि मूलों का अस्तित्व है और इसके कैसे मूल निकल के आने वाले हैं, दो भिन्न भिन्न मूल निकल के आने वाले हैं। केस टू है आपके पास, जब डी क्या है ज़ीरो, अगर ये ज़ीरो आ जाता है तो मूलों का अस्तित्व होता है और इसके दो समान मूल होते हैं। केस थ्री है आपका, जब डी क्या है ज़ीरो से छोटा है यानी कि नेगेटिव है, ये इसको हम कह सकते हैं कि नेगेटिव है, तो मूलों का अस्तित्व इस केस में नहीं होता है। तो बच्चों शुरू करते हैं प्रश्नावली चार दशमलव तीन। इसमें दिया है आपको, यदि निम्नलिखित द्विघात समीकरणों के मूलों का अस्तित्व हो तो उन्हें पूर्ण वर्ग बनाने की विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। आपको समीकरण दी होगी और समीकरण को आपको ये बताना है कि इन, इसके मूलों का, इस समीकरण के मूलों का अस्तित्व है या नहीं है। पहले हम वही करेंगे, अभी हमने किया था जो बताया था। इसमें है two x square minus seven x plus three, इसको हमने कंपेयर किया, इससे कंपेयर किया था x square plus b x plus c equals to zero से।
आपके पास आया था equals to two, b equals to minus seven, c equals to three. जब आपने इसका डिस्क्रिमिनेंट विविध कर निकाला था b square minus four a c से, तो ये आया था पच्चीस आया था ना। तो ये हमने बोला था भी कि मूलों का इसमें जब क्या है धनात्मक आ रहा है, डी ज़ीरो से बड़ा हो रहा है, तो मूलों का अस्तित्व है और दो भिन्न भिन्न मूल इसके होंगे। अब हमें क्या करना है, इस समीकरण को पूर्ण वर्ग विधि से हल कर हल करना है, इसके मूल ज्ञात करने हैं, इसको पूर्ण वर्ग बनाना है। तो देखो बच्चों, सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो इसका गुणांक है, सबसे पहले हम एक्स स्क्वायर को यहाँ पे देखते हैं। एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, दो। जो भी संख्या यहाँ रहेगी उस संख्या से पूरे में आपको भाग देना है, दोनों पक्षों में उस संख्या से आपको क्या देना है, भाग देना। अगर यहाँ पे थ्री रहता हम थ्री से भाग देते, फोर रहता फोर से भाग देते। अगर यहाँ पे वन है तो तब तो हमें जरूरत नहीं होती, क्योंकि हमें इसका गुणांक हमेशा वन चाहिए, है ना, इसके आगे वन होना चाहिए, बाकी कुछ नहीं होना चाहिए। वन कब आएगा, जब मैं दो से भाग दूंगी, तो मैंने दोनों पक्षों को दो से क्या दे दिया, भाग दे दिया। तो ये आ गया आपके पास two x square upon two minus seven x upon two plus three by two equals to zero. यहाँ से टू कैंसिल आउट हो गया, ये रह गया आपके पास x square minus seven upon two x plus three by two. अब क्या करेंगे आप, एक्स को एक साइड रहने देंगे और जो ये नंबर है उसको दूसरे एंड साइड ले जाएंगे, ज़ीरो के इधर ले जाएंगे। तो क्या हो जाएगा वो x square minus seven upon two x, इधर ये प्लस का है, इधर जाएगा तो ये क्या हो जाता है आपके पास, माइनस का हो जाता है, माइनस थ्री अपॉन टू ये हो जाएगा। अब आपके पास जो नेक्स्ट स्टेप होता है उसमें बच्चों आप क्या करते हैं, आप ये अब इधर इस वाले का तो काम निपट गया, ये इधर चला गया, बचे ये दो। अब इसका भी काम हो गया था, हमने इसको वन बना दिया था, बचा कौन रह गया, केवल ये बचा रह गया। अब इसको हमें फोकस करना है। अब हमें इसको क्या करना होता है कि जो ये सेवन अपॉन टू है, जो एक्स का गुणांक होता है, जो एक्स का गुणांक का बचता है, एक्स स्क्वायर का तो गुणांक हमने वन कर लिया, इसको भी हमने इधर भेज दिया, अब बचा ये वाला। तो जो एक्स का गुणांक होता है उसको हम क्या करते हैं, एक बटे दो से क्या करते हैं, गुणा करते हैं और उस पूरे का क्या कर लेते हैं, स्क्वायर कर लेते हैं। जैसे सेवन अपॉन टू है, इसको मैं क्या करने वाली हूँ, एक बटे दो से गुणा करा, इस पूरे का स्क्वायर कर लिया, तो ये आ जाएगा सेवन अपॉन फोर का स्क्वायर, तो फोर्टी नाइन प्लस सिक्सटीन क्या आ जाएगा, forty nine plus sorry forty nine upon sixteen आ जाएगा, फोर्टी नाइन अपॉन सिक्सटीन। अब मैंने इस फोर्टी नाइन अपॉन सिक्सटीन का क्या करना है, मैंने दोनों तरफ ये जोड़ देना है, ठीक है, इधर में भी जोड़ना है और इधर में भी जोड़ना है। तो ये हो जाएगा x square minus seven upon two x plus forty nine upon sixteen equals to minus three upon two plus forty nine upon sixteen. अब आप देखेंगे कि क्या है, इसको हमें एक फॉर्मूले के रूप में कन्वर्ट करना है। जब हम जब हम इसे एक फॉर्मूले के रूप में कन्वर्ट करेंगे, आप देखेंगे कि फॉर्मूले के रूप में कैसे कन्वर्ट होगा। ये माइनस है ना, तो आपको पता है स्क्वायर वाला टर्म भी आ गया, तो ये कैसे वाला होने वाला है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे क्या आ गया है माइनस, अगर ये प्लस रहता तो ये प्लस का होता। तो ए की जगह में यहाँ पे क्या है बच्चों, एक्स है, माइनस आप ऐसे लिख लो, और बी की जगह में आप क्या करेंगे, जो क्या था आपके पास ये सेवन बाय, ये देखो ये किसका वर्ग है, ये किसका वर्ग वर्ग है? ये सात का वर्ग है ना, और ये किसका वर्ग है? सोलह, चार का, तो ये सेवन अपॉन फोर, यानी कि कुल मिला के आप कह सकते हैं कि जो ये सेवन अपॉन फोर आया है ना, ये, ये वाली चीज़ यहाँ पे आप लिख सकते हैं माइनस सेवन अपॉन फोर। और आपको अगर यहाँ से कन्फ्यूजन है तो आप इनका डायरेक्ट वर्ग निकालिए, वर्गमूल निकालिए और आप लिखिए इनका कि फोर्टी नाइन का वर्गमूल क्या होगा, सेवन होगा, और सोलह का वर्गमूल क्या होगा, चार होगा। तो यहाँ से एक फॉर्मूला बन के आएगा और आप इसको सॉल्व करेंगे, सिंपल सा एलसीएम वगैरह लेंगे तो आपके पास जो सॉल्व करके आएगा, आपके पास जो सॉल्व करके आएगा वो ये होगा x minus seven upon four का whole square equals to twenty five upon sixteen. उसको सॉल्व करा, एलसीएम लेके आ गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमें इसका वर्ग हटाना है, यहाँ पे स्क्वायर है ना, जब यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पे अंडर रूट का साइन आ जाएगा इस वाले टर्म में, तो x minus seven upon four equals to under root twenty five upon sixteen. अब देखो x minus seven upon four हो गया, यहाँ से स्क्वायर हट गया, यहाँ से भी हमें अंडर रूट हटाना है। जब अंडर रूट हटेगा तो ये दो वैल्यूज़ देगा, एक प्लस की वैल्यू, एक यही माइनस की वैल्यू, ठीक है, हमेशा ध्यान रखना है, प्लस माइनस, ये किसका है, फाइव का होता है ये, और सिक्सटीन किसका वर्गमूल है, चार का। तो आप इसको सॉल्व करिए, x minus seven upon four equals to, एक बार मैं प्लस का लूँगी इसकी value, x minus seven by four equals to five upon four और comma x minus seven by four equals to minus five upon four. एक बार वही चीज़ प्लस की है, एक बार वही चीज़ माइनस की, आप इसको सॉल्व करिए तो ये आ जाएगा आपके पास x equals to five upon four, ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस का आ जाएगा। उसी ढंग से x equal to minus five upon four, ये माइनस है तो इधर जाके प्लस का हो जाएगा। आप इसको सॉल्व करिए, सिंपल एलसीएम लीजिए इसका, तो ये आ जाएगा आपके पास x इक्वल्स टू थ्री और ये हो जाएगा आपके पास x equals to minus two. आपके ये दो आंसर्स निकल गए हैं। उसी ढंग से बच्चों इसका सेकंड पार्ट है two x square plus x minus four equal to zero. अब हमें इस समीकरण की तुलना किससे करनी है, इसके मानक रूप से करनी है, A x square plus B x plus C equals to zero. हम ए इक्वल टू टू पता है हमें, बी इक्वल्स टू क्या है, वन है इसका गुणांक, और सी इक्वल्स टू क्या है, माइनस फोर है। आप इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे विविध कर, equals to B square minus four A C. आप सारी वैल्यूज इसमें रखिए, आ गया थर्टी थ्री, यानी कि क्या है, डी क्या है, जीरो से बड़ा है तो मूलों का क्या है, अस्तित्व है, और इसके दो भिन्न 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 मूल निकल के आएँगे। अब आप इसको क्या करना है, पूर्ण वर्ग विधि से इसको हल करना है, इसके मूल ज्ञात करने हैं। तो कैसे करेंगे आप इस समीकरण के, क्या बोला हमने कि इसका गुणांक हमें सबसे पहले एक्स स्क्वायर का गुणांक देखना है और जितना भी होता है उससे क्या करना है, डिवाइड कर देना है दोनों पक्षों को, ठीक है।
तो बच्चों जब हम इसको two x square plus x minus four equal to zero है, इसको दोनों पक्षों से हमने क्या किया, दो से भाग दे दिया। जब भाग दे दिया तो क्या आ गया, two x square upon two plus x by two minus four upon two equals to zero आ गया। अब आप इसको कैंसिल करिए, x square plus x by two minus two equals to zero, x square plus x by two equals, अब ये क्या हो जाएगा, हमने क्या बोला, जब हम डिवाइड करने के बाद क्या अगला स्टेप क्या होता है, इधर एक्स वाले रहने दीजिए और इसको इधर ले जाइए, तो माइनस टू इधर जाएगा तो क्या बन जाएगा, प्लस का टू। अब क्या करना है आपको, ये वाला काम भी हो गया, ये वाला काम भी हो गया। अब हमें एक्स का गुणांक देखना है, तो एक्स का जो गुणांक होगा वो क्या था, एक बटे दो है ना। एक्स का गुणांक क्या है, जब इसके आगे कुछ नहीं होता तो क्या मानते हैं, एक, और ये नीचे दो है तो एक बटे दो। आपको क्या करना है, एक बटे दो को फिर एक बटे दो से ही गुणा करना होता है। हमने क्या बोला, उसके गुणांक को हमेशा हम उसके हाफ से गुणा करेंगे। जैसे एक बटे दो था, हमने हाफ से ही गुणा किया। पिछली बारी में हमारे पास सेवन अपॉन टू था, उसको भी हमने क्या करा था, हाफ से गुणा करा था। हाफ से गुणा किया तो ये आ गया आपके पास वन अपॉन फोर, इसका स्क्वायर यानी कि वन अपॉन सिक्सटीन। अब वन अपॉन सिक्सटीन को मैं दोनों साइड क्या करूँगी, ऐड करूँगी। X square plus x by two plus one upon sixteen equals to two plus one upon sixteen. इसको सॉल्व करिए, x square plus x upon two plus one upon sixteen, इसको सॉल्व किया थर्टी थ्री अपॉन सिक्सटीन आ गया। अब इससे हमें क्या निकालना है, पूरा फॉर्मूला बनाना है। तो ये किसका फॉर्मूला बनेगा, अब देखो प्लस का है सारा, तो आपको पता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बनने वाला है। तो ए की जगह में क्या है, एक्स है, और प्लस बी की जगह में मैंने क्या बोला, ये आपका जो आता है ना ये वन अपॉन फोर, इसको लिखेंगे आप यहाँ पे, है ना। या तो आप वैसे भी देख लीजिए इसको कि वन का वन है, वन का वन और सिक्सटीन किसका है, फोर का है, तो आप सीधे से ये लिख लीजिए x plus one upon four का whole square equals to thirty three upon sixteen. अब यहाँ से क्या होने वाला है, x plus one upon four, यहाँ से टू स्क्वायर हटेगा तो ये क्या जाएगा, इधर अंडर रूट में वैल्यू जाएगी, और ये अंडर रूट में वैल्यू जब जाएगी तो क्या जाएगी, प्लस माइनस में जाएगी। एक बार वही चीज़ प्लस में आएगी, एक बार वही चीज़ माइनस में जाएगी। तो x plus one upon four equals to thirty three upon sixteen का क्या लिख दिया मैंने, फोर लिख दिया, तो अंडर रूट इससे हट गया, फोर आ गया। अब एक बार यही चीज़ आप प्लस में लिखिए, एक बार यही चीज़ आप माइनस में लिखिए, दोनों को सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है, x equals to thirty three upon under root thirty three upon four minus one upon four. यहाँ से सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी, यहाँ से सॉल्व इसको इधर भेजेंगे, इसको सॉल्व करेंगे एक्स की वैल्यू ये आएगी आपके पास, ठीक है। तो ये आपके आंसर्स हो जाएंगे। इसका फोर्थ पार्ट समझिए। फोर्थ पार्ट में इसका two x square plus x plus four equal to zero, पहले इसके मूलों का अस्तित्व ज्ञात करो, इसको कंपेयर के इससे हमारे पास ये आ गया equal to two, b equal to one, c equals to four. हमने डी निकाला इसका, b square minus four a c, ये सॉल्व किया तो नेगेटिव में आ गया ना, ये माइनस थर्टी वन आ गया, यानी कि ज़ीरो से छोटा है, तो इस समीकरण का के मूलों का कोई क्या नहीं है, अस्तित्व नहीं है। इस समीकरण के मूलों का मूलों का कोई अस्तित्व नहीं है। तो बस आपको इतना ही करना है।